नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। JUNIOR SUPERTET हो गया या आपका सुपर टेट का एग्जाम हो गया या आप कह सकते हैं पेट का एग्जाम हो गया, सभी के लिए हम आपको करंट अफेयर करा रहे हैं, जिस पर बेस्ड हम 700 प्रश्न आपको टोटल करा रहे हैं, जिसमें से अभी तक 150 प्रश्न हम देख चुके हैं। पिछला वाला पार्ट साइड में आई बटन में आपको वीडियो मिल जाएगा। आज हम देखेंगे इसके आगे के प्रश्न, जहां पर 150 से लेकर 180 तक प्रश्न हम 30 प्रश्न देखेंगे। 30-30 करके प्रश्न देख रहे हैं ताकि कम भले प्रश्न देखें पर उनको याद भी आप साथ में करते चलें। चलिए स्टार्ट करते हैं 151 प्रश्न से। 151 प्रश्न कह रहा है कि हाल ही में विश्व एड्स दिवस किस तिथि को मनाया गया। हाल ही में कहने का मतलब यह है क्योंकि हम जो करंट अफेयर देख रहे हैं वो फरवरी माह से पीछे के क्रम में देखते जा रहे हैं, तो फरवरी से पहले फिर जनवरी गए, फिर दिसंबर गए, तो दिसंबर के आधार पर यह प्रश्न जो है वो पूछा गया है। तो आप सभी जानते हैं कब मनाया जाता है विश्व एड्स दिवस, 1 दिसंबर को मनाया जाता है। बचपन से आप यही पढ़ते आ रहे हैं, ऐसे प्रश्न तो आप कभी भी गलत नहीं करेंगे। एक सौ बावन प्रश्न कह रहा है हाल ही में किस फिल्म को ऑस्कर के लिए भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में चुना गया है, और चार नाम आपको दे रखे हैं, बताना है आपको इन चारों ऑप्शन में कौन सा जो है वो सही होगा। तो चार ऑप्शन में से कौन सा सही होगा, सबसे पहले इस चीज को समझिए किस फिल्म या किस नंबर के फिल्म अकादमी पुरस्कार की बात की जा रही है, तो 93वें पुरस्कार की बात की जा रही है, और इसमें जो जल्लीकट्टू है ये आपका बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन नंबर सी। तो मलयालम फिल्म थी ये जल्लीकट्टू, कौन से भाषा की, मलयालम फिल्म है, और इसी को जो है एंट्री मिली थी किसमें, जो ये 93वां पुरस्कार है, अकादमी पुरस्कार है उसके लिए। तो आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न कि हाल ही में जारी फीफा की ये रैंकिंग एक्चुअल में क्या है ना, ऊपर नीचे बहुत होती है, इंपॉर्टेंट प्रश्न जरूर है पर आपको एकदम लेटेस्ट वाला ध्यान रखना है, और ये लेटेस्ट ही लगभग पूछा गया है। बताइए हाल ही में जारी फीफा की नवीनतम रैंकिंग में जो इंडियन टीम है, भारतीय टीम है, वो कौन से स्थान पर जो है वो पहुंच गई है, बताइए। 104, 108, 110 या फिर 112। तो चार ऑप्शन में से बताना है, छांटना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा। तो एक्चुअल में ये जो रैंकिंग है वो अक्टूबर 2020 में जब आप जाएंगे तो ये भारत की जो रैंकिंग थी वो आपकी रैंकिंग थी 108, पर और ज्यादा जब थोड़ा सा लेटेस्ट आया तब ये रैंकिंग आपकी 104 हो गई है। तो वर्तमान में आपका ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। तो दो महीनों में आप कहेंगे इतना कुछ सुधार देखने को मिला। अच्छा, ये केवल भारत की ही रैंकिंग नहीं पूछी जाती है, पहली आपसे पूछी जा सकती है। तो पहले नंबर पे कौन है इस रैंकिंग में, तो बेल्जियम है, पहले नंबर पे बेल्जियम है। दूसरे नंबर पे कौन है, तो फ्रांस है, और तीसरे नंबर पे कौन है, तो ब्राजील है। बस तीन ध्यान रखिए और भारत ध्यान रखिए। और क्या पूछा जा सकता है, फीफा के अध्यक्ष पूछे जा सकते हैं, वर्तमान में कौन है, तो गियान्नी इन्फेंटिनो है। इन्फेंटिनो शॉर्ट में ध्यान रखिए, इन्फेंटिनो जो है वो वर्तमान में फीफा के अध्यक्ष हैं। स्थापना फीफा की 21 मई 1904 को हुई थी। कब हुई थी, 1904 को जो है वो हुई थी। सन ध्यान रखिए। मुख्यालय कहाँ है इसका, तो ज्यूरिख ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में इसका जो है वो मुख्यालय है। तो स्विट्जरलैंड जैसी फीलिंग आती है जब भी फीफा का आप मैच देखते हैं, क्योंकि आप देखते हैं बड़े बड़े उनके स्टेडियम होते हैं, तो ध्यान रखिएगा। तो आपका आंसर 104 यहाँ पर सही हो जाएगा। एक सौ चौवन प्रश्न है आपका कि हाल ही में पेजर बुक ने 2022 तक किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? चार ऑप्शन है विराट कोहली, वरुण धवन, अक्षय कुमार, इनमें से कोई नहीं। बताइए इन चारों ऑप्शन में से कौन सा सही होगा। पेजर बुक ने 2022 तक किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो चार ऑप्शन में से कौन सा सही होगा? बात करते हैं उत्तर की, तो अक्षय कुमार को बनाया गया है, ध्यान रखिएगा। पेजर बुक ने 2022 तक अपना ब्रांड एम्बेसडर अक्षय कुमार को जो है वो बनाया है। 155 प्रश्न है, हाल ही में कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2020 के लिए चुना है? अच्छा प्रश्न नहीं, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो बताइए कौन सा इनमें से सही होगा। देखिए क्या होता है, ब्रांड एम्बेसडर हैं आगे चल के बदल जाते हैं, कोई सीईओ हैं बदल जाते हैं, पर इस टाइप के जो प्रश्न होते हैं इनमें कोई बदलाव नहीं होता है। तो ये तो आपको हर हाल में रटे ही होने चाहिए। तो कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2020 के लिए चुना है, ये आपको बताना है। एक चीज का हमेशा ध्यान रखिएगा, अगर यहाँ पर कैम्ब्रिज डिक्शनरी नहीं लिखा है तो उत्तर बदल जाएगा, क्योंकि अलग-अलग लोग जो हैं यही वर्ड ऑफ द ईयर जो है इसको अलग-अलग बताते हैं। तो कैम्ब्रिज डिक्शनरी के आंसर की बात करें तो क्वारंटाइन आपका जो है वो सही हो जाएगा। क्वारंटाइन जो है ये आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने वर्ड ऑफ द ईयर 2020 के रूप में जो है इसे चुना है क्वारंटाइन को। पर अगर यही प्रश्न आपका बदल जाए, बदलने का मैंने बताया ना कि ऑक्सफोर्ड लैंग्वेज के अनुसार पूछ लिया जाए, तब आत्मनिर्भरता को ऑक्सफोर्ड लैंग्वेज जो है उसने साल 2020 का word of the year declare किया। तो अलग-अलग लोगों के अनुसार अलग-अलग है। कैम्ब्रिज के अनुसार क्वारंटाइन है और जो ऑक्सफोर्ड लैंग्वेजेस हैं उनके अनुसार आत्मनिर्भरता है। एक सौ छप्पन प्रश्न है, हाल ही में कर्नाटक सरकार ने बारिंग और लेडी कर्जन मेडिकल कॉलेज का नाम बदलकर किसके नाम पर रख दिया है? नाम तो ऐसे बदल रहे हैं जैसे कि कुछ कहने का नहीं। मोटेरा स्टेडियम का नाम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पर होगा, ऐसा जो है अब आ रहा है। तो आंसर की बात करते हैं, इन चारों ऑप्शन में कौन सा सही होगा? तो आपका आंसर अटल बिहारी वाजपेयी जो है बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। 157 प्रश्न है कि प्रतिवर्ष भारतीय संविधान दिवस कब मनाया जाता है? संविधान दिवस सभी जानते हैं, मनाते भी हम सब लोग हैं हर साल। तो ऑप्शन एबीसीडी में से आप कहेंगे 26 नवंबर को ही हमारा मनाया जाता है भारतीय संविधान दिवस। बड़े स्तर पर नहीं मनाते मनाते वैसे हम गणतंत्र दिवस मनाते हैं, स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं, पर संविधान दिवस जब बात होती है वैधानिक क्रम में, वहाँ पर मनाया जाता है। अच्छा, 26 नवंबर को ही क्यों मनाया जाता है? तो जो भारत गणराज्य का जो संविधान था वो कितने समय में पूरा हुआ था? दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन, हमेशा से आप पढ़ते आ रहे हैं। तो वो जो कंप्लीट हुआ था इसी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को कंप्लीट हुआ था, इसीलिए इस 26 नवंबर को हम मनाते हैं संविधान दिवस के रूप में। और जो गणतंत्र दिवस है वो इसी 26 नवंबर के बाद वाली जो जनवरी आती है, यानी कि 26 जनवरी 1950, यहाँ पर हमारा संविधान लागू हुआ था, तभी से हम संविधान या जो लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को, तब से हम गणतंत्र दिवस मनाते हैं। 158 प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के नए अध्यक्ष जो है वो कौन बने हैं? इस चीज को जरूर ध्यान रखिए, यहाँ पर जब अंतरराष्ट्रीय पूछे तो आंसर अलग होगा, जब यहाँ पर भारतीय के संदर्भ में पूछा जाए यानी कि आईसीसीआई की जगह बीसीसीआई पूछा जाए तब आंसर अलग होगा। तो पहले इस आंसर की बात करते हैं, यही प्रश्न मैंने पिछले वाले वीडियो में पूछा था, कहा था हम नेक्स्ट वाले वीडियो में इसका आंसर देखेंगे। तो आंसर आपका ऑप्शन ए वाला ग्रेग बर्कले जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। आईसीसीआई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के नए अध्यक्ष ग्रेग बर्कले जो है वो बने हैं, जो कि न्यूजीलैंड के हैं। ये भी आपको दिमाग में फिट होना चाहिए। अब बीसीसीआई को मैंने बताया था, कल ही वाले वीडियो में एक प्रश्न आया था, वहां पर मैंने बताया था कि सौरव गांगुली जो है इस समय जो है इसके अध्यक्ष हैं। सौरव गांगुली 39 नंबर के हैं। तो बीसीसीआई के अध्यक्ष पूछे तो सौरव गांगुली, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष पूछे तो ग्रेग बर्कले। आईसीसी और बीसीसीआई अंतर होता है। अच्छा, आईसीसी में ही सीईओ भी होते हैं, तो मनु साहनी है आईसीसी के सीईओ, और बीसीसीआई के सीईओ कौन है? तो हेमांग अमीन है। तो सीईओ भी चाहे तो आप याद रख सकते हैं। अच्छा, भारतीय क्रिकेट टीम का कोच पूछा जाए कौन है, तो आप जानते हैं इस समय रवि शास्त्री जो है इस समय वर्तमान में कोच हैं भारतीय क्रिकेट टीम के। महिला क्रिकेट टीम के कोच पूछ लिया जाए तो कहेंगे डब्ल्यू वी रमन है। कौन है? डब्ल्यू वी रमन है। बार बार सुनने से क्या चीजें होती हैं, दिमाग में बैठती हैं, इसीलिए मैं आपसे बार बार वही चीजें रिपीट करता रहता हूँ। 159 प्रश्न आपका बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है कि प्रसिद्ध व्यक्तित्व डिएगो मैराडोना, इनका निधन हो गया, ये किस खेल से संबंधित है? डिएगो मैराडोना को हर व्यक्ति जानता होगा, अगर थोड़ा भी वो इस खेल से संबंधित होगा। तो फुटबॉल, हॉकी, क्रिकेट, कबड्डी, इस प्रकार से चार ऑप्शन है, बताना है आपको कौन सा सही होगा।
तो चलिए बात कर लेते हैं आंसर की। तो आपका फुटबॉल जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। वापस से प्रश्न भी आपको दिखा देते हैं। तो डिएगो मैराडोना किससे संबंधित हैं? फुटबॉल से जो है ये संबंधित हैं। अब कैसे कैसे और प्रश्न आ सकते हैं। सबसे पहला, ये किस टीम से थे, किस स्थान से थे? तो अर्जेंटीना के थे। सबसे पहला ये जरूर ध्यान रखिएगा, अर्जेंटीना के जो है फुटबॉल खिलाड़ी थे। और इन्हें व्यापक रूप से अगर बात करें तो आज तक का सबसे बेहतरीन खिलाड़ी भी माना जाता है। इसीलिए मैंने कहा ये बहुत प्रश्न महत्वपूर्ण है। और कब इनका निधन हुआ था? तो 25 नवंबर 2020 में इनका निधन हुआ था। जन्म इनका 1960 में जो है वो हुआ था। और कब? तो 30 अक्टूबर 1960 में हुआ था। आपको निधन की तारीख अवश्य पता होना चाहिए, क्योंकि चर्चा में निधन के कारण ही आए हैं, तो पूछा भी आपसे जो है इसी से ही संबंधित जा सकता है। 25 नवंबर 2020 को। 160 प्रश्न है, हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने लक्ष्मी विकास बैंक के किस बैंक में विलय को मंजूरी प्रदान की है? चार ऑप्शन है, कौन सा सही होगा? और वीडियो यार सभी लोग लाइक भी करते रहिएगा ताकि इसी प्रकार बेहतरीन से बेहतरीन और अच्छे से अच्छे प्रश्न हम आपको प्रैक्टिस कराते रहें। और कोशिश ये कीजिए कि डेली प्रश्नों को देखते हुए चलिए, ये मत सोचिए कि पेपर की नज़दीक आएगा तब हम देखना स्टार्ट करेंगे, तब पूरी करंट अफेयर हम समाप्त कर लेंगे, तो नहीं पॉसिबल है। स्पीड में ज़रूर आप देख लेंगे, पर चीज़ों को थोड़ा-थोड़ा करके देखेंगे तो एक बोझ नहीं पड़ता है आपके ऊपर, और सब्जेक्ट जो होंगे उनको अच्छा टाइम दे देंगे। इसीलिए मैं मात्र 30-30 प्रश्न वो भी अल्टरनेट डे पर करा रहा हूँ, ऐसा भी नहीं कि डायरेक्ट करा रहे हैं। चलिए बात करते हैं उत्तर की, इन चारों ऑप्शन में कौन सा सही होगा? तो आपका डीबीएस बैंक ऑप्शन बी वाला जो है वो सही हो जाएगा। 161 प्रश्न है, हाल ही में की गई घोषणा के अनुसार कौन सा देश फीफा अरब कप टूर्नामेंट 2021 की मेजबानी करेगा? भारत, यूएई, कतर, जापान, इस प्रकार से अलग-अलग ऑप्शन दे रखे हैं। तो कौन सा देश फीफा अरब कप टूर्नामेंट 2021 की मेजबानी करेगा? बात करते हैं उत्तर की इन चारों ऑप्शन में से कौन सा सही होगा? तो आपका कतर जो है वो सही हो जाएगा। इस टाइप के प्रश्न जो भविष्य में होने वाले खेल के संदर्भ में, कोई आयोजन के संदर्भ में पूछे जाते हैं, वो भी याद करने में फायदा रहता है, क्योंकि जैसे 2021 में है तो 2021 के जितने भी पेपर होंगे उनमें पूछे जाने के पूरे चांसेस रहेंगे। और इसमें तो अब डेट भी आ गई है कतर के अलावा कि कब से कब तक होंगे, तो आपका 1 दिसंबर 2021 से 18 दिसंबर 2021 तक जो है वो होंगे। अगला प्रश्न है, 25 नवंबर को बिहार विधानसभा के नए स्पीकर जो हैं वो कौन नियुक्त हुए हैं? तेजस्वी यादव, रजनीश कुमार, विजय चौधरी, विजय सिन्हा, अलग-अलग ऑप्शन आपको इस प्रकार से दे रखे हैं। बताना है आपको कौन सा सही होगा। बात करते हैं उत्तर की कौन सा सही होगा, तो आपका ऑप्शन डी वाला विजय सिन्हा जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो बिहार विधानसभा के नए स्पीकर विजय सिन्हा को चुना गया है। अगला है, हाल ही में कर्नाटक ने हावेरी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर किसके नाम पर रख दिया है? हावेरी रेलवे स्टेशन का नया नाम। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की इन चारों ऑप्शन में कौन सा सही होगा। तो महादेवप्पा मैलारा, ये आपका ऑप्शन सही होगा। इन्हीं के नाम पर महादेव, महादेवप्पा मैलारा रेलवे स्टेशन ये नाम जो है वो रख दिया गया है। और 25 नवंबर नहीं 20 नवंबर को आप कहेंगे, 20 नवंबर 2020 को जो कर्नाटक सरकार थी उसने देवनागरी लिपि में और साथ ही साथ रोमन लिपि में और साथ ही साथ कन्नड़ कन्नड़ लिपि में जो हावेरी रेलवे स्टेशन है इसका नाम बदल दिया था और ये नया नाम जो है वो रख दिया था। बात करें ये कौन थे महादेवप्पा मैलारा, तो ये एक स्वतंत्रता सेनानी थे, भारतीय स्वतंत्रता सेनानी और क्रांतिकारी थे, तो इन्हीं के नाम पर जो है वो रखा। इन्होंने भाग भी लिया था जब ये 18 वर्ष की आयु थे, तो इन्होंने जो महात्मा गांधी जी थे उनके साथ दांडी मार्च में भाग जो है वो लिया था। बहुत ज़्यादा जब डिटेल में पूछा जाता है ना तब पूछा जाता है कि किससे संबंधित हैं, तो वो जब आप थोड़ा सा इंटरेस्ट लेंगे चीज़ों में तो आपको अच्छा लगेगा और चीज़ें जानने में। एक सौ चौसठ प्रश्न है, हाल ही में भारतीय सेना ने किस देश के आतंकवादियों के खिलाफ ऑपरेशन 500 जो है वो शुरू किया? चार ऑप्शन है, बताना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, पाकिस्तान या इनमें से कोई नहीं। तो चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो पाकिस्तान जो है इसके खिलाफ जो है वो शुरू हुआ है। तो भारतीय सेना ने किस देश के आतंकवादियों के खिलाफ, तो पाकिस्तान के आतंकवादियों के खिलाफ ऑपरेशन 500 जो है वो शुरू किया है। देखते हैं हमारा अगला प्रश्न 165, किस राज्य में आयोजित होने वाले इंडिया इंटरनेशनल चेरी ब्लॉसम महोत्सव को कोरोना के कारण रद्द कर दिया गया है? चार ऑप्शन में बताना है कौन सा आपका सही होगा। बात करते हैं चलिए ऑप्शन एबीसीडी में आंसर की। तो मेघालय में जो है ये आयोजित होने वाला था, कोरोना के कारण इसे रद्द कर दिया गया है। 166 प्रश्न आपका है, हाल ही में एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग एपेक शिखर सम्मेलन की मेजबानी किस देश ने की? थाईलैंड, फिलीपींस, सिंगापुर, मलेशिया, इस प्रकार से आपके ऑप्शन है। बताना है आपको एपेक शिखर सम्मेलन की मेजबानी किस देश ने की। आंसर की बात करते हैं चारों ऑप्शन में, तो मलेशिया जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। 167 प्रश्न कह रहा है कि हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने एटीपी टूर फाइनल्स फाइनल्स 2020 का खिताब जीता? Daniil Medvedev, Dominic Thiem, Novak जोकोविच या फिर राफेल नडाल। बताना है आपको इन चारों ऑप्शन में कौन सा सही होगा और पूछा भी जरूर जाता है टेनिस से एक ना एक प्रश्न। ये नवंबर 2020 में आपका निकला था, तो 15 से 22 नवंबर 2020 के मध्य हुआ था आपका एटीपी वर्ल्ड टूर सत्र 2020 की जो अंतिम प्रतियोगिता थी एटीपी फाइनल्स कहाँ हुई थी? तो 2020 में लंदन ब्रिटेन में संपन्न हुई थी। कहाँ? लंदन ब्रिटेन में।
और साथ ही साथ पुरुष एकल जो विजेता थे, आंसर की बात करें तो डेनियल मेदवेदेव जो है आपका सही हो जाएगा। ये कहाँ के हैं? तो ये रूस के हैं आपके डेनियल। उपविजेता डोमिनिक थियम जो रहे थे, जो यहाँ पर बी ऑप्शन में लिखा है, ये ऑस्ट्रिया के हैं, जो कि उपविजेता रहे थे। उपविजेता किसे कहते हैं? दो लोगों में मैच हो फाइनल में, तो एक जो जीत जाता है उसे विजेता कहते हैं, जो दूसरा हार जाता है उसे उपविजेता हम कहते हैं। बाकी इसमें और भी कैटेगरी होती है, युगल वाली होती है, तो वो सब हम जैसे प्रश्न के साथ जो है वो देखते चलेंगे, ये जो है वो ध्यान रखिएगा। 168 प्रश्न है, हाल ही में 48वें अंतर्राष्ट्रीय एमी अवार्ड में किस भारतीय वेब सीरीज ने बेस्ट ड्रामा सीरीज का अवार्ड जीता है? चार ऑप्शन में बताना है आपको कौन सा सही होगा ऑप्शन एबीसीडी में से। तो बात कर लेते हैं उत्तर की, तो आपका दिल्ली क्राइम जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। दिल्ली क्राइम ने अंतर अड़तालीसवें अंतर्राष्ट्रीय एमी अवार्ड में भारतीय वेब सीरीज जो है उसमें बेस्ट ड्रामा सीरीज का अवार्ड जो है वो जीता है। 169 प्रश्न कह रहा है कि हाल ही में महिला बिग बैश लीग में प्लेयर ऑफ द ईयर जो है वो कौन जो है वो बनी? Sophie Devine, Alyssa Healy, Ashleigh Gardner या फिर मिथाली राज। चार ऑप्शन है, कौन सा सही होगा बताना है आपको। महिला बिग बैश लीग ये जो है आपकी ऑस्ट्रेलिया जो महिलाएं होती हैं उनकी घरेलू टी ट्वेंटी क्रिकेट प्रतियोगिता होती है। आंसर की बात करते हैं तो आपका पहला ऑप्शन सोफी डिवाइन जो है वो सही हो जाएगा। 170 प्रश्न देखते हैं, हाल ही में किस देश की अध्यक्षता में पंद्रहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया? Bharat, Italy, Japan, Saudi Arab. महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ से प्रश्न पूछ लिया जाता है। तो सबसे लेटेस्ट का ही आपका पंद्रहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन हुआ था। इन चारों ऑप्शन में कौन सी आंसर सही होगा, बात करते हैं आंसर की, तो सऊदी अरब जो है आपका सही हो जाएगा। ये प्रश्न इस पर बेस्ड मैंने एक शायद कराया भी था आपको, क्योंकि उनका नाम मैंने बताया था बहुत बड़ा था। सऊदी अरब के सुल्तान का नाम क्या था? सलमान बिन अब्दुल अजीज अल सऊद, ये इनका नाम था। इन्होंने कोविड नाइन्टीन जो महामारी थी उसके कारण वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जो शिखर सम्मेलन है उसकी अध्यक्षता की थी। इसकी थीम भी थी, विषय भी था। क्या था theme? Releasing the opportunities of the twenty one century for all. तो 21 सेंचुरी से जोड़कर इसकी थीम जो है वो रखी गई थी। तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा, पंद्रहवां शिखर सम्मेलन। एक सौ इकहत्तर बात करते हैं, कौन सा देश आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 की मेजबानी करेगा? भारत, पाकिस्तान, न्यूजीलैंड, दक्षिण अफ्रीका। इस प्रकार से कौन सा चार ऑप्शन में से सही होगा ये आपको बताना है। दस प्रश्न हमारे और शेष रह गए क्योंकि टोटल तीस प्रश्न हम यहाँ पर देख रहे हैं। उत्तर की बात करते हैं कौन सा सही होगा, तो आपका डी वाला ऑप्शन दक्षिण अफ्रीका जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, दक्षिण अफ्रीका।
एक सौ बहत्तर प्रश्न कह रहा है, हाल ही में किसे वर्ष 2020 जो है उसके आदित्य विक्रम बिड़ला कला शिखर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? अमिताभ बच्चन, रणबीर कपूर, नासिरुद्दीन शाह या फिर वरुण धवन। तो इस प्रकार से अलग अलग चार ऑप्शन है, कौन सा इनमें से सही होगा ये आपको बताना है। बात कर लेते हैं उत्तर की इन चारों ऑप्शन में से, तो नासिरुद्दीन शाह जो है ऑप्शन सही होगा। तो वर्ष 2020 के आदित्य विक्रम बिड़ला कला शिखर पुरस्कार किनको मिला है? नासिरुद्दीन शाह को मिला है। अगला है, हाल ही में एलआईसी ने किस नाम से अपना पहला डिजिटल ऐप लॉन्च किया है? तो ये पूछा गया है, चार ऑप्शन में से बताना है आपको वो नाम जो है वो क्या है। डिजिटल ऐप का नाम जो है वो पूछा गया है। उत्तर की बात कर लेते हैं तो आनंदा आपका बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा। यानी कि ये होता है ना एलआईसी में जीवन के साथ भी जीवन के बाद भी, इसका वो जो स्लोगन होता है, तो मतलब जीवन के बाद भी पैसा मिले तो आनंद आ जाता है। थोड़ा सा जोड़कर ऐसे याद रख सकते हैं कि इसकी जो है आनंदा आपकी ऐप थी। अगला एक सौ चौहत्तर प्रश्न है, हाल ही में किस जिले में भारत का पहला मास गार्डन विकसित किया गया है? चार ऑप्शन में नैनीताल, श्रीनगर, देहरादून, हरिद्वार, कौन सा सही होगा ये आपको बताना है। बात कर लेते हैं उत्तर की इन चारों ऑप्शन में से, तो आप कहेंगे नैनीताल में जो है वो आपका पहला मास गार्डन जो है वो विकसित किया गया है नैनीताल में। 175 प्रश्न कह रहा है, हाल ही में भारत, सिंगापुर और थाईलैंड की नौसेना के बीच सिटमैक्स 2020 नौसैनिक अभ्यास कहाँ में शुरू हुआ? अंडमान सागर, अरब सागर, बंगाल की खाड़ी, इनमें से कोई नहीं। उत्तर की बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में, तो आप कहेंगे अंडमान सागर में जो है ये शुरू हुआ। एक सौ छिहत्तर प्रश्न कह रहा है, तुंगभद्रा पुष्करम महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया है? मणिपुर, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश या इनमें से कोई नहीं। तुंगभद्रा पुष्करम महोत्सव का आयोजन जो है वो कहाँ किया गया? आंसर की बात करते हैं तो आप कहेंगे आंध्र प्रदेश जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो ये जो महोत्सव है कितने दिन के लिए मनाया जाता है? तो 12 दिनों की अवधि के लिए मनाया जाता है। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? तो वाई एस जगमोहन रेड्डी जो है मुख्यमंत्री हैं। इन्होंने ही उद्घाटन भी जो है वो किया था, इसीलिए मुख्यमंत्री तो आपको पता ही होना चाहिए। 177 प्रश्न, आईसीसी ने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलने के लिए खिलाड़ियों की न्यूनतम आयु कितने वर्ष निर्धारित की है? 12, 14, 15 या 16? अच्छा प्रश्न है, बताइए। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर बनने के लिए खिलाड़ी की उम्र अब कितना होना जरूरी है डेब्यू करने के लिए? तो चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो आप कहेंगे 15 वर्ष बिल्कुल सही हो जाएगा। इससे पहले कोई उम्र की सीमा नहीं थी, किसी भी तरह की कोई पाबंदी नहीं थी, पर अब एक विज्ञप्ति जारी करके 15 वर्ष कर दिया गया है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलने के लिए खिलाड़ियों की न्यूनतम आयु।
अब कुछ मायनों में अच्छा भी है, कुछ मायनों में गड़बड़ भी है कि जैसे बहुत से छात्र होते हैं जिनको स्टार्टिंग से ही प्रतिभावान होते हैं तो सही समय पर अगर आएँगे इसमें क्रिकेट में तो और भी जो वर्ल्ड रिकॉर्ड बने हुए हैं उनको ब्रेक कर पाएँगे, तो उस मामले में अच्छा भी है। मतलब उस मामले में पहले अच्छा था, सही समय पे आ जाते थे और अब वो चीज़ नहीं हो पाती है या नहीं हो पाएगी। बाकी वैसे भी हर चीज़ के फ़ायदे नुकसान दोनों ही होते हैं। 178 प्रश्न है, हाल ही में अफ्रीका औद्योगिकीकरण दिवस कब मनाया गया? चार ऑप्शन में बताना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा। अफ्रीका औद्योगिकीकरण दिवस। बात करते हैं उत्तर की इन चारों ऑप्शन में, तो 20 नवंबर आपका जो है वो सही हो जाएगा। 20 नवंबर को अफ्रीका औद्योगिकीकरण दिवस जो है वो हर साल मनाया जाता है। थीम थी इस बार की inclusive and sustainable industrialisation in the A A F C F T A era. इस टाइप से इन्होंने एक अलग स्पेलिंग टाइप से इसमें जोड़ दी थी। 179 प्रश्न कह रहा है, हाल ही में किस राज्य की सूर सरोवर झील जो है उसको रामसर स्थल का दर्जा दिया गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है क्योंकि पर्यावरण से प्रश्न आपसे पूछा जाने के चांसेस बिल्कुल रहते हैं। तो बताइए, केरल, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश या फिर इनमें से कोई नहीं। सूर सरोवर झील। तो चलिए बात करते हैं आंसर की। तो ऑप्शन एबीसीडी में से यूपी आपका उत्तर प्रदेश सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के अंतर्गत आगरा आपका जो है वो सही हो जाएगा। तो आगरा दिल्ली जो राजमार्ग है उसी पर स्थित है आपकी सुर सरोवर झील, जिसे हम एक और नाम से जानते हैं और वो नाम है आपका कीथम। इसे अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्रभूमि जिसे हम वेटलैंड कहते हैं उसकी सूची रामसर साइट में जोड़ा गया है। तो हमारा ये हो जाएगा। देखते हैं हमारा अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न, और इसके बाद एक प्रश्न हम आपसे भी पूछेंगे, जैसा कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं। और उस प्रश्न को देखने से पहले लास्ट प्रश्न हम देखेंगे। और वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया हो, सभी लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। इसी प्रकार मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे। आपके एक लाइक से चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लीजिएगा। कोई आगे आने वाला वीडियो आपसे मिस ना हो। टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Balaji Study Adda सर्च करके भी जुड़ सकते हैं। तो देखिए 180 नंबर प्रश्न आपका बेहद ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ पर पूछा गया है मैन बुकर पुरस्कार 2020। नोबेल पुरस्कार हो गया, बुकर पुरस्कार हो गया, इस टाइप के प्रश्न हर साल देखिएगा एक ना एक पेपर में रखा ही रहता है। तो चार ऑप्शन में से एक बताना है आपको कौन सा इनमें से जो है वो सही होगा। बुकर पुरस्कार 2020 जो है वो किसने जीता है?
बात करते हैं उत्तर की इन चारों ही ऑप्शन में कौन सा सही होगा, तो सी वाला आपका ऑप्शन डगलस स्टुअर्ट जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ये जो 2020 का पुरस्कार है ये 19 नवंबर 2020 को न्यूयॉर्क में बसे हैं भैया स्कॉटलैंड के लेखक। ये कहाँ के लेखक हैं? स्कॉटलैंड के। पूछा ये भी जा सकता है कि कहाँ के हैं, तो स्कॉटलैंड के हैं, जिनका नाम है डगलस स्टुअर्ट। डगलस स्टुअर्ट को 2020 का ये प्रतिष्ठित पुरस्कार मिला है और ये जो पुरस्कार मिला है इनके एक उपन्यास के लिए मिला है और नाम में ही बुकर पुरस्कार है, जाहिर सी बात है बुक के लिए मिलेगा। तो उस उपन्यास का नाम क्या है वो भी अपने दिमाग में एकदम छाप लीजिए और वो नाम है सग्गी बेन। क्या नाम है? सग्गी बेन। इंग्लिश में स्पेलिंग क्या होती है सग्गी बेन की? तो S H U double G I E Shuggie Bain, ये जो है इनके उपन्यास का नाम है। तो इतना आपको याद रखना है अपने दिमाग में। और जिनको ट्रिक से याद करने की आदत है उनके लिए एक छोटी सी ट्रिक भी है। ट्रिक क्या है कि जब बात होती है बुक पढ़ने की, जैसे आप बुक पढ़ने लाइब्रेरी जाते हैं, आजकल हो गया है बहुत सा कि अलग-अलग लाइब्रेरी बनी हुई है, वहां जाकर आप कोर्स खरीद सकते हैं या पैसे दे करके एक महीना तक वहां पर बुक पढ़ सकते हैं। तो बुकर पुरस्कार में भी बुक है, लाइब्रेरी में भी बुक है, तो उससे बुक जोड़ लेंगे। अगर आप बुक पढ़ने के लिए जा रहे हैं तो वहां पर क्या होता है, जो डॉग होते हैं, कुत्ते होते हैं, उनका वहां पर बैन होता है, उनको नहीं ले जा सकते क्योंकि वो शोर करेंगे। लाइब्रेरी होती है ऐसी कि वो शांत का माहौल होता है। तो देखिए डॉग से क्या याद रखेंगे, डॉगलस, डॉगलस, डॉग में देखिए डगलस आ रहा है तो नाम यहाँ से डगलस याद रख सकते हैं। और वो बैन कर दिए गए हैं कहाँ, लाइब्रेरी में जाने के लिए हमेशा से ही बैन है, तो बैन से सग्गी बैन याद रख सकते हैं। तो डगलस स्टुअर्ट ने सग्गी बैन के लिए पुरस्कार जीता है और बुकर पुरस्कार है, मैन बुकर है, तो बुक से संबंधित है, वो आप लाइब्रेरी से जोड़कर याद रख सकते हैं। ये छोटी सी ट्रिक है जो आप कभी भूलेंगे नहीं, अगर थोड़ा एक दो बार आप इसे रिवाइज कर लें। अब एक प्रश्न हम आपसे भी पूछ लेते हैं, जैसा कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं। तो ये है आपका प्रश्न कि हाल ही में एशिया की पहली सौर ऊर्जा सक्षम टेक्सटाइल मिल का उद्घाटन कहाँ किया गया है। एक्चुअल में क्या है, सौर ऊर्जा को काफी जो है वो जोर दिया जा रहा है कि अधिक से अधिक जो विद्युत खपत है उसका सही तरीके से यूज हो, इसलिए ये प्रश्न इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसीलिए मैंने ये पूछा है। तो आंसर इसका बताएंगे हम नेक्स्ट वाले वीडियो में। पहला ऑप्शन दिल्ली है, दूसरा महाराष्ट्र है, तीसरा उत्तर प्रदेश है सी वाला, और डी ऑप्शन पंजाब है। अपना आंसर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके सभी लोग बताइएगा option A B C D में से कौन सा जो है वो सही होगा।
तो इसी के साथ आज के हमारे सभी प्रश्न समाप्त होते हैं। टोटल तीस में से कितने प्रश्न आप सही कर पाए, अपना भी स्कोर अवश्य कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और इससे पहले के प्रश्न नहीं देखे हैं तो करंट अफेयर वाली कंप्लीट प्लेलिस्ट अलग से भी बना रखी मैंने, जहां पर टॉपिक वाइज भी और इसी प्रकार प्रश्न वाइज भी आप प्रश्नों की प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो मिलते हैं चलिए अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, कुछ नए प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू फॉर वॉचिंग.